तो भाई जब उस बंदे को पता चला ना कि मेरा मतलब कि आईडियाल पर्मिट रिवोक हो गया है उसका तो भाई फेस तो ऐसा हो गया था पूछो मत क्यों कि अफ़ोर्स सी बात है भाई किसी के साथ ने अगर ऐसा होगा कितना सारा पैसा जो है मतलब लगा करके यहां पर बं क्युक्τοिय ऊगी क्या क्यूंक्या कितना ज जरूरी है यह बात जो है आपको ईस वीडियो के लाशत ही दे की पद रोगा है इसी आप कितना भी पढ़ा लिखा है आपके पास कितना भी अनुभर है मेंटर नहीं करता है अगर आपके पासחנוनिकेशिं नहीं है आपको कहां पर कौन सा बात करना है कैसे बात करना अगर ये पता नहीं है तो क्या होता है आपका बना हुआ काम भी जो है मतलब बिगर जाता है नह06 हो पाता है तो आज की वीडियो में जो आपको पता चले चेले गा कॉम्मुनिकेशन जो है क्यों important है हमारे life में और इसको जो है मैं एक example के तोर पर समझाऊँगा क्योंकि एक मतलब की उसको बोल सकते हो मेरा कली की है वो हम लोगे साथ में मतलब काम करता है उसका क्या हुआ यहाँ पे उसका ID expired होने वाला था और अचली Malta भी काम करता है तो उसका ID expired होने वाला था तो उसने मतलब की यहाँ पी जब ID अपे expired होने वाला होता है तो 3 और 4 मांथ पहले यहाँ अपलाई करना पड़ता है अगर आप सेम कंपनी में काम करना चाहते है तो continue अगर आप कंपनी अगर आप चेंज करना चाहते है तो उसका procedure मतलब different है तो उसने मतलब की apply किया renewal के लिए सब कुछ मतलब की अच्छा जा रहा था फिर बाद में उसका approval भी आ गिया क्योंकि मतलब जो भी paper था उसने submit किया था फिर approval आने के बाद में जो है उसने finger के लिए appointment भी लिया जाके finger भी दिया उसको blue paper भी मिल गया blue paper के मिलने के बाद में जो है कुछ दिन के बाद like one week या two week बोल सकते हो मतलब कि इसी duration में जो है ID collection letter आता है by post आपके घर के address जो है मतलब यो collection letter आता है तो जब उस बंदे के पास जो है जब collection letter आया ID collection letter तो वो बंदा जो है ID collection letter ले करके जो है उसने identity mantra में गया अपना ID मतलब collect करने के लिए पिस जिस दिन वो ID collect करने के लिए गया उस दिन मतलब थोरा लेट हो गया था क्योंकि एक timing होता है मतलब कि वहाँ पे ID collection के लिए एक limit time है अगर उसके बाद में जाएंगे तो लोग मतलब मेकरों जान से लोग नहीं देगा तो ये बंदा जो है मतलब company से छुटी ले करके leave ले करके जो है ओ गया था ID collect करने के लिए बड़ बाइ मिस्टेक उसने मतलब वो जो है वहाँ पे लेट पहुचा तो वहाँ पे लेट पहुचा तो लोग मतलब कि मना किया उसको कि आज नहीं मिलेगा आप नेक्स दे में आओ तो फीर क्या हुआ इस बंदे मतलब कि उसको explain करना चाहा मतलब कि मेरे company से मुझे leave नहीं मिलेगा मतलब next time में नहीं आ सकता है इसलिए मुझे आईडी आजी चाहिए बट प्रॉलम यहाँ पे कहाँ पे आता है जो बंदा था उसको मतलब कि English like बोल सकते है अच्छा से मतलब कि उसको बात करने नहीं आता था तो उसका कहने का मतलब वही था कि मुझे company से जो है leave नहीं मिलेगा तो मुझे आज ही आईडी दे दो बट क्या हुआ आइडेंटी माल्टा के जो स्टाफ थे उसको समझ में आया कि यह company से मतलब leave कर रहा है मतलब यह जा रहा है तो लोग सोचा कि में भी साइद यह यहां से मतलब कहीं दूसरे जगा मतलब जाने के प्लान कर रहा है तो यह सब चीजी जो है मतलब वो लोग को mind में आया तो फिर क्या किया उन्होंने जो है एक paper पे sign कराया और बोला कि आप next day में चुना या करके आप अपना ID collector के लेके जाओ बढ़ वो paper पे जो sign करने के लिए बोला उस बंदे ने बिना पढ़े लेके वहां पे sign भी कर दिया क्योंकि थोरा उसको English problem था तो आपको धीरे धीरे आगे पता चलेगा क्योंकि मतलब जब Malta में बंदा आता है तो पूछता है कि English जरूरी है नहीं है तो आपको जो है आगे पता चलेगा कि मतलब यहां पे इंगिस कितना important है अगर आपको नहीं आता है तो क्या क्या problem मतलब फेस करने को मिलेगा तो उसने sign कर दिया फिर किया हुआ नेट्स दे जो है वो बंदा गया अपना ID करेट करने के लिए जब वहां पे उगया तो उसको जो है एक रिवोकेशन का जो है email रिशीब होगा रिवोकेशन मतलब होता है एक तो simple terminate होता है तो terminate आपको जो है employer करता है जब आप request करेंगे या आप कुछ मतलब काम मतलब कुछ server करेंगे तो वो जो है terminate करता है बट अगर आपका ID मतलब permit अगर revoke हो गया है उस it means होता है like आपका ID भी revoke हो गया मतलब work permit और ID दोनों revoke हो जाएगा तो जैसी ही आपको जो है अगर revocation का email receive होता है उसके बाद में जो है आपके पास सिर्फ ओ सिर्फ 3 days होता है उस 3 days में जो है आपको जो भी करना है आप कर सकते हैं I mean कोई employer ढूल करके जो है अगर आप apply कर सकते हैं अप्लिकेशन submit कर सकते हैं तो ठीक है otherwise after 3 days you will be illegal in Malta मतलब कि आप illegal हो जाओगे after 3 days के बाद में फिर क्या है यहाँ के government जो है या कुछ भी मतलब आपको उपर legal action लेकर करके आपको रिपोर्ट कर देगा मतलब यहाँ पर आप समझो कामप्रेट्टी इलीगल हो इलीगल हो मतलब होता है क्रिमिन टाइप का केस बन जाएगा तो इसा होता है तो रिवोकेशन जो है मतलब बहुत ही मतलब क्या हो देंजर सीजे मतलब ऐसा किसी के साथ ला हो और यह जो वीडियो बनाने के में परपस है यह है अगर किसी के साथ में ऐसा होता है तो आगे जाकर करके जो मतलब कौन सा स्टेप ले सकता है तो उस बंदे का रिवोकेशन आ गया फिर जब रिवोकेशन आ गया इट मिन्स उसका सब कुछ मतलब अडेंटी मालटा से कैंसिल वह यहां पर नहीं रह सकता है अप्र फिर उसने कंपनी के एचार से बात किया कंपनी के एचार उसको में बंदे को डाउट है रिवोकेशन या संथिंग ऐसा करने के लिए फिर उस कंपनी के एचार आइडेंटी मालटा को कॉन्टक्ट किया कि भाई यह बंदा अभी हमारे साथ में काम कर रहा है फिर इसका रिवोकेशन क्यों आ गया फिर आइडेंटी मालटा जो है उसको explain करता है कि यह जो बंदा का मतलब की बोला था कि मुझे मतलब की leave करना है जाना है इसके वज़ा props कहां पर हुआ इस बंदा की बह rud기 को समझ में ने आ है क्योंकि इसको पता नहीं था मतलब कैसे बात करना कैसे रिवेंयों करना है यह अपने हिसाब से मतलब कि अच्छा ही बोला था बड़ प्रोलम क्या था उसको मालूम नहीं था कैसे बात करना है मतलब इंग्लिस उतना अच्छा से मालूम नहीं था तो इस वज़े से जो है उसका ID और पर्मिट जो है दोनो रिवोक हो गया है तो आपको यहां से एक सीख मिलता है अगर आपको इंग्लिस नहीं मालूम है आप यहां पर आते हो तो some time क्या होता है आपका दोस्त हेल्प कर देगा manage कर लोगे but हर जगा पर आपका दोस्त नहीं help करेगा कहीं कहीं पर आपको खुद से manage करना पड़ेगा और most of the time जो है अब identity मालटा में जाओगे तो अंदर जाने पे जो है आपको single allow करेगा जाने के लिए तो उस time पे जो है आपको खुद communicate करना पड़ेगा तो वहां पे अगर कुछ mistake होगा तो उसका जो है मतलब की result जो है बहुत ही मतलब danger हो सकता है positive और negative कोई भी मतलब की यहाँ पे guarantee नहीं है तो इसकी लिए जो है जो भी मतलब की मालटा आने वाला है या आ गिया है तो उसको मैं बता दिना चांदता हूँ कि जो इंगलिस जो है बहुत ही important है बहुत ही ज़रूरी कि अगर आपको पता नहीं है तो आपको 100% कहीं ने कहीं जो है problem face करने को मिलेगा तो आप ट्राइ करो आपको अगर suppose नहीं आता है थोड़ा बहुत आता है तो आप मतलब की YouTube में बहुत सारा इसा है मतलब चैनल है मतलब बहुत सारा वीडियो पड़ा हुए आप वहाँ से थ कर पाओ तो भाई जब उस बंदे को पता चला ना कि मेरा मतलब की आईडियो पर्मिट रिवोक हो गया है उसका तो भाई फेस तो ऐसा हो गया था पूछो मत क्योंकि अफ़ोर्स सिंपल सी बात है बहुत किसी के साथ ने अगर ऐसा होगा कितना सारा पैसा जो है मतलब लगा तो मतलब की यह प्लस पॉइंट था कि कंपनी के तरफ से मतलब की कोई भी एक्षन नहीं लिया गया मतलब की कंपनी टर्मिट नहीं करवाया था रिवोक नहीं करवाया था तो इसलिए जो है वो बंदा थोरा सा मतलब सेफ चोन में चला गया फिर क्या होगा कंपनी का जो ए नया में जब हम आते हैं, नया कंपनी जोईन करते हैं, उस टाइम में जो प्रोसीजर होता है, अभी उसको सेम प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि रिवोब जब एक बार हो जाएगा, तो आप जो है, मतलब कि उसको रिनुव करा ही नहीं सकता है, फिर से जो है, नय कर पाता हूँ, तो आप ठ्राइ करो, मतलब कि बहुत सारा सोर्स है, सिखने के लिए, तो आप वहां से ठ्राइ करो, थोरा-थोरा आप सीखो, एप लिस इतना मालूम होना चाहिए, कि आप किसी से भी जो है, मतलब कि बात कर पाओ, आपको जो प्रोलम है, वो जो है, एक्स् तो आप मतलब कि ऐसा गलती ना करो तो इसलिए आज से ही जो है आप शुरू कर दो मतलब कि सीखना थोड़ा बहुत और जो भाई मतलब इंडिया से यहां आने वाला है इंडिया बंगलाज दस पाकिस्तान नेपाल कहीं से भी तो लोग जो है आपके पास टाइम है तो आप ज आना चाहूंगा और वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके जो बताएगा और हमारे चैनल के अपना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा क्योंकि मैं माल्टा जोब से रिलेटेड जो है वीडियो बनाते रहता हूं तो अभी के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो मैं